Hello friends, welcome back to gk prince academy. तो हम लोग डिस्कस कर रहे थे ज्ञान मुद्रा पब्लिकेशन के high court practice set की, और इसमें अगर हम देखें तो Group C group D के लिए देख रहे थे, और जो कि आज का वीडियो होगा प्रैक्टिस सेट नंबर 15, इसको आज हम लोग देखेंगे, ठीक है। और ये इस वीडियो का लास्ट प्रैक्टिस सेट है इस बुक का, तो इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। क्योंकि Group C का जो पेपर होने वाला वो 18 दिसंबर को होने वाला है आने वाले दिनों में, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग पूरा देखिएगा तभी इसका फ़ायदा जो एग्जाम में भरपूर तरीके से मिल पाएगा। अब अगर हम स्टार्ट करते हैं तो पहला क्वेश्चन अगर देखें तो पैसेज से दिया गया है, और पैसेज में अगर हम बात करें तो 1 से लेकर 5 तक पैसेज को पढ़िएगा। हम क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन पहला अगर देखें तो दिया गया है the reverse, the reversal of the numerical argument in the context of the passage means that the highbrows. इसका मतलब हमें बताना है कि क्या होता है। तो अगर हम इसके आंसर की बात करें तो सी पार्ट हो जाएगा, highbrows are indifferent to numbers, ठीक है। आंसर इसका जो होगा वो सी पार्ट हो जाएगा। आप जब इसको रीड करेंगे पैसेज को तो आपको इसका आंसर जो है सी पार्ट मिलेगा। अगला क्वेश्चन अगर देखें तो अ हाईब्रो is, a highbrow जो है ये क्या है ये बताना है। तो ये जो है एक सेल्फ ओपिनियनेटेड इंटेलेक्चुअल है, तो ऐसा आंसर आपका इसमें सी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। The attitude of the lowbrows towards the highbrows in the past was, was one of, इसका आंसर जो होगा D पार्ट हो जाएगा, अनप्रोटेस्टिंग सबमिशन, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, D part, unprotesting, protesting submission. Next question है the recent change in the attitude of the lowbrows towards the highbrows suggest that, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा the lowbrows had have rejected the superiority of the highbrows. Answer A part इसका राइट हो जाएगा। The phrasal self congratulation can best be replaced by, ये फ्रेज जो है सेल्फ कॉन्ग्रेचुलेसन जो है इसको किसके द्वारा रिप्लेस किया जा सकता है, तो सेल्फ एडमायरेशन के द्वारा इसको रिप्लेस कर सकते हैं। आंसर इसका बी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखते हैं तो fill in the blanks with proper adverb. Adverb इसमें भरना हमें proper adverb. He was intelligent not to find solution, ठीक है। यहाँ पे कौन सा जो है एडवर्ब लगेगा जिससे कि ये कंप्लीट वाक्य हो जाए, तो यहाँ पे टू लगाया जाएगा, ठीक है। He was too intelligent not to find solution, तो आपका आंसर इसमें D पार्ट हो जाएगा। Aditya sings well and does Aditi, ठीक है, आदित्य। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे क्या भरा जाएगा, तो यहाँ पे भरा जाएगा सो, ठीक है। Aditya sings well and so does Aditi, तो आंसर इसका ए पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks with proper preposition. Satish was endowed unnatural talent for music, यहाँ पे क्या जो है प्रीपोजिशन भरा जाएगा, तो यहाँ पे विथ प्रीपोजिशन लगाया जाएगा, ठीक है, with unnatural talent for music.
अगला क्वेश्चन अगर देखते हैं तो good citizen always abide dash the law, ठीक है, यहाँ पे भरना है, क्या भरेंगे, तो यहाँ पे सी पार्ट भर जाएगा बाई, ठीक है, good citizens always abide by the law, ठीक है, यहाँ पे अबाइड के बाद बाई लगाया जाएगा, बाई द लॉ हो जाएगा। Change the voice of the following sentence, voice यानी कि एक्टिव पैसिव बदलना है। Who taught her such things, ये एक्टिव वॉइस में इसको हमें पैसिव में चेंज करना है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन तो एक्टिव पैसिव से आएगा ही आएगा, तो इसमें अगर हम क्वेश्चन की बात करेंगे तो इसका हम किस तरीके से पैसिव बना सकते हैं, तो इसमें जो हु, अगर हु से स्टार्ट होता है तो उसके आगे ही हम बाय लगा देते हैं, ठीक है। बाई हुम, हु का हुम कर देते हैं, बाई हुम हर है तो यहाँ पे वाज हो जाएगा, ठीक है, वो हर की जगह सी कर देंगे, टाट सच थिंग्स ऐसे लिख दिया जाएगा, तो आपका आंसर इसमें डी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है, क्वेश्चन मार्क बाद में लगा दिया जाएगा। नेक्स्ट है Mona was writing a letter to her father, ठीक है, इसका हमें पैसिव कैसे बनाएंगे, तो इसमें देखते हैं पहले तो ऑब्जेक्ट क्या है, तो ऑब्जेक्ट है अ लेटर, ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, अ लेटर जो ऑब्जेक्ट होता है उसको पैसिव में सबसे पहले लिखते हैं सब्जेक्ट के स्थान पर, तो a letter was being writing लिखा हुआ है तो यहाँ पे being plus written third form कर दिया जाता है, तो a letter was being written to her father by Mona, इस तरीके से करके इसका पैसिव बनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, find the feminine of the word tutor. Tutor का हमें जो है फेमिनिन जेंडर बताना है, क्या हो जाएगा, तो ये मैस्कुलिन जेंडर है, इसका फेमिनिन की हम बात करेंगे तो ट्यूटरस हो जाएगा, जो कि ए पार्ट में दिया गया है। Find the masculine of the word जो दिया गया है मर्सी मार्क्योनेसस मार्क्योनेस, तो इसका हमें बताना है कि इसका हमें क्या हो जाएगा जो है मैस्कुलिन जेंडर, तो इसका मैस्कुलिन जेंडर हो जाएगा मार्क्विस, ठीक है, जो कि बी पार्ट में दिया गया है। Find the plural of the word quarto का प्लूरल बताना है, बहुवचन इसका बताना है क्या होगा, ठीक है, क्वार्टो का, क्वार्टो का बहुवचन की अगर हम बात करेंगे तो होता है क्वार्टोस, ठीक है, क्वार्टोस होता है जो कि सी पार्ट में दिया गया है। Find the plural of the word cliff, ठीक है, क्लिफ का हमें प्लूरल बताना है, क्लिफ का प्लूरल होता है क्लिप्स, ठीक है, एफ एफ अगर होता है तो वो उसके आगे एस लगा देते हैं, बस वो प्लूरल बन जाता है। अगला क्वेश्चन है which of which part of the following sentence contain an error, ठीक है, इसमें से कौन सा एक गलत जो है सेंटेंस लिखा हुआ है। He goes to his office by bicycle every day, no error, इसमें से बताना कहाँ पर गलती है, तो यहाँ पे बाई जो बाइसिकल दिया गया है ये गलती यहाँ पे किया गया है, आंसर इसका बी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। I asked him that why he was angry but he did not answer, यहाँ पे कहाँ गलती किया गया है, तो यहाँ पे जो है ए पार्ट में गलती किया गया है, ठीक है, आंसर आपका इसमें ए पार्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें मीनिंगफुल कंप्लीट भरना है यहाँ पे, the population of the world very fast now, ठीक है, यहाँ पे भर देंगे क्या जो कि जिसके से ये राइट हो जाए, तो the population of the world is rising very fast now, ठीक है। प्रेजेंट की बात हो रही है, दुनिया की जो है जनसंख्या जो है बहुत जल्दी से बढ़ रही है, तो इस तरीके से इसका आंसर जो हो जाएगा वो रही है कि शब्द में निकलेगा, तो is rising यहाँ पे भरा जाएगा, ठीक है। The child any food until he has remembered his lesson, ठीक है। यहाँ पे क्या भर दें, तो यहाँ पे will not get भरा जाएगा, ठीक है। The child will not get any food until he has remembered the his lesson, ठीक है। हैज लगा तो हमें will not get होगा, जो कि बी पार्ट में दिया गया। अगला क्वेश्चन में प्रोनाउन भरना है। The two brothers quarrel quarrelled with, अब यहाँ पे क्या होगा, ईच अदर होगा कि एन वन अनदर होगा कि अनदर होगा या फिर देमसेल्फ होगा। तो टू ब्रदर्स हैं, अगर दो लोग हैं, दो लोग झगड़ा कर रहे हैं तो इसका मतलब ईच अदर हो जाएगा, यहाँ पे भरा जाता है, ठीक है। इसकी जगह पे ईच अदर भर देंगे। The two brothers quarrelled with each other. These mangoes are rotten, throw dash away, यहाँ पे क्या भरेंगे, तो यहाँ पे देम भरा जाएगा, ठीक है। Throw them, throw them away, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट, D पार्ट हो जाएगा। Fill in the blanks with suitable conjunction यहाँ पे भरना है। अब mechanic was send for our car broke down, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे बी काज भरा जाएगा, ठीक है। अब mechanic was send for because और our car bro broke down, ठीक है। My uncle left for Mexico, I was six year old, तो यहाँ पे हम क्या भर देंगे, uh, तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सिंस भरा जाएगा, ठीक है, since. My uncle left for Mexico since I was six year old, मैं जब छः साल का था तो मेरे अंकल ने मैक्सिको छोड़ दिया था, तो यहाँ पे सिंस भरा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, fill in the blanks with suitable adjective. I worked the dash day, यहाँ पे एडजेक्टिव क्या एडजेक्टिव होगा, तो यहाँ पे एडजेक्टिव भरा जाएगा होल, ठीक है। I work the whole day, ठीक है। This shirt is not so good या फिर एनी गुड या फिर एज गुड या फिर then then good as mine, यहाँ पे क्या होता है, तो यहाँ पे एज लगा हुआ है तो यहाँ पे भी सो भरा जाएगा, ठीक है। My shirt is not so good as mine, तो आंसर इसका ए पार्ट राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अब जो है जीएस से है। आईटीबीपी यानी कि भारत तिब्बत सीमा पुलिस के बत्तीसवें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है अभी हाल ही फिलहाल में, तो उनका नाम है अनीश दयाल सिंह, याद रखिएगा नाम पूछा जा सकता है एक नंबर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2022 21-22 के लिए कृषि उत्पादों के निर्यात में सबसे अधिक निर्यात जो है किसका हुआ है, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा चावल का, ठीक है। सबसे अधिक निर्यात जो किया गया है यानी कि बेचा गया है वो चावल को बेचा गया है, आंसर ए पार्ट राइट हो जाएगा। अप्रैल 2022 को किस राज्य सरकार के द्वारा शत प्रतिशत नामांकन सुनिश्चित करने के लिए स्कूल चलो अभियान शुरू किया गया है, तो यह किसके द्वारा शुरुआत किया गया है, तो यह शुरुआत किया गया है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, आंसर ए पार्ट राइट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, अप्रैल 2022 को किसे 2021 के लिए इकतीसवां सरस्वती सम्मान से सम्मानित किए जाने की जो है घोषणा की गई है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। इनका नाम है प्रोफेसर रामदरस मिश्र, ठीक है। प्रोफेसर रामदरस मिश्र को इकतीसवां सरस्वती सम्मान जो है इससे सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है। प्लानिंग एंड द पुअर पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं बी एस मिन्हास, जो कि बी पार्ट में दिया गया है। सीन नदी किस नग, नद, नगर से होकर बहती है? सीन नदी, ठीक है, बताना है। सीन नदी जो है ये पेरिस से होकर बहती है, तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? पेरिस, ठीक है। और पेरिस जो है ये फ्रांस की क्या है? राजधानी। तो पेरिस जो है फ्रांस की राजधानी है, वहाँ से सीन नदी होकर बहती है, या फिर सीन नदी के किनारे पेरिस शहर बसा हुआ है। व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती हैं? तो व्यापारिक पवनें जो हैं ये उपोष्ण उच्च दाब से होकर चलती हैं, तो आंसर सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। डायमंड हार्बर तथा साल्ट लेक सिटी कहाँ पर अवस्थित है? तो डायमंड हार्बर की अगर हम बात करेंगे तो ये कोलकाता में है और यहीं पर साल्ट लेक सिटी भी है, तो आंसर आपका थर्टी थ्री का डी हो जाएगा, ठीक है। कार्बन का अक्रिस्टलीय रूप कौन सा है इनमें से? तो कार्बन का अक्रिस्टलीय रूप जो है वो है कोक, इनमें से आंसर इसका ए पार्ट राइट हो जाएगा, कोक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम इसमें देखते हैं तो वायुमंडल से अधिक ऊंचाई तक जाने पर रक्त नलिकाएं जो है फट जाती हैं, क्योंकि क्यों फट जाती हैं ये बताना है। तो क्योंकि वहाँ पर वायुदाब कम होता है, जब वायुमंडल से अधिक ऊंचाई पर जाएंगे तो इसलिए फट जाती है, तो आंसर सी पार्ट राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन त्रिकोणात्मक संघर्ष का हिस्सा नहीं था इनमें से? तो इसमें अगर हम देखेंगे तो प्रतिहार वंश, पाल वंश, राष्ट्रकूट वंश और चोल वंश। त्रिकोणात्मक संघर्ष यानी कि तीन ओर से लड़ाई, ये जो है तीनों से एक दूसरे से लड़ाई कर रहे थे, युद्ध हो रहा था, तो इसमें से कौन एक संबद्ध नहीं था ये बताना, तो वो था चोल, ठीक है। चोल इनमें से संबद्ध नहीं थे। प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट का आपस में लड़ाई चल रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंडीज पर्वत श्रेणी निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में स्थित है? एंडीज पर्वत श्रेणी जो है ये स्थित है दक्षिण अमेरिका में। आंसर सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। अप्रैल 2022 को कहाँ पर एकीकृत फायर पावर अभ्यास कृपाण शक्ति का जो है आयोजन किया गया है ये? तो इसके अगर हम आंसर की बात करेंगे तो ये सिलीगुड़ी पश्चिम बंगाल में हुआ इसका आयोजन, ए पार्ट इसका राइट है। नौसेना अभ्यास वरुण जो है 2022 भारत और किस देश के बीच जो है आयोजित हुआ है? वरुण अभ्यास जो होता है ये भारत और जो है फ्रांस के बीच होता है, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। आईबीएम भारत में अपने पहले साइबर सुरक्षा केंद्र को कहाँ स्थापित करना करेगा? तो ये करने वाला है बेंगलुरु में, आंसर बी पार्ट इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। बेंगलुरु जो है वो कर्नाटक की राजधानी है, ठीक है। बेंगलुरु में जो है इसरो के स्थापना, मतलब यहाँ का हेडक्वार्टर भी है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन यानी इसरो का, तो याद रखिएगा।
गोल्डन लैक, गोल्डन लैंड निम्नलिखित में से किस देश का एक लोकप्रिय जो है उपनाम है, ठीक है, किसको गोल्डन लैंड के नाम से जाना जाता है? तो ये कहा जाता है म्यांमार को। आंसर सी पार्ट इसका सही है। भारतीय संविधान के कौन से भाग में चुनाव के बारे में जो है दिया गया है? चुनाव से संबंधित किस भाग में दर्ज है भारतीय संविधान में? तो वह है भाग पंद्रह में। आंसर जो है डी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। तवा नदी जो है किस किसकी सहायक नदी है? तवा नदी है इसकी, ये किसकी सहायक नदी है? तो यह नर्मदा नदी की सहायक नदी है। तो नर्मदा नदी अरब सागर में गिरती है, भी याद रखिएगा, ठीक है। संत कबीर किसके शिष्य थे? संत कबीर की अगर हम बात करेंगे तो इनके गुरुजी का नाम था Ramanand. Answer D part right हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार ने भारत रत्न और पद्मश्री को प्रारंभ किया है? तो इसमें अगर देखा जाए तो अनुच्छेद 18 के अंतर्गत जो है ये दिया गया था, आंसर इसका प्रारंभ किया गया था, आंसर इसका डी पार्ट राइट हो जाएगा। ग्रीन मफलर किससे संबंधित है? ग्रीन मफलर की अगर हम बात करेंगे तो ध्वनि प्रदूषण से संबंधित है, आंसर सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस इंपॉर्टेंट है। टाइगर दिवस कब मनाते हैं? तो अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस हर वर्ष उनतीस जुलाई को मनाया जाता है, ठीक है। आदि ग्रंथ अथवा गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन जो है निम्नलिखित में से किसके द्वारा यह किया गया था? सिख धर्म से संबंधित है जो ये गुरु अर्जुन देव के द्वारा किया गया था। आंसर इसका डी पार्ट राइट हो जाएगा। व्यापार संतुलन में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया जाता है? तो व्यापार संतुलन में अगर हम बात करेंगे तो माल को शामिल किया जाता है, आंसर सी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। इस यातायात संकेत का अर्थ क्या है जो ये बना हुआ है? इसका मतलब होता है कि आगे दो मोड़ है, ठीक है, पहला बाईं तरफ, इस तरीके से इसका अर्थ होता है। तो ये था हिंदी और जीएस का। अब देखते हैं हम हिंदी के पोर्शन की, ठीक है। हिंदी के पोर्शन की क्वेश्चन की अगर हम बात करेंगे तो पहला क्वेश्चन अगर देखें तो दिया गया है कि निम्न में से प्रेरणार्थक क्रिया कौन सी है इनमें से, ठीक है। उठना, दमकना, गिराना और देना, इनमें से प्रेरणार्थक क्रिया की अगर हम बात करेंगे तो गिराना जो शब्द है ये एक प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है जो कि आंसर सी पार्ट में दिया गया है। संयुक्त व्यंजन इनमें से कौन सा नहीं है, ठीक है। छ, त्र, ज्ञ, ये तीनों क्या हैं, ये संयुक्त व्यंजन है, जबकि या जो है ये संयुक्त व्यंजन नहीं, तो आपका आंसर इसमें ए पार्ट राइट हो जाएगा। अब अठहत्तर से बयासी तक क्वेश्चन जो है इस गद्यांश को पढ़िएगा और इसको पढ़ के जो है एक जो क्वेश्चन है उसको देना है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। सुख के खेतों को हरा भरा प्रफुल्लित करने का अर्थ क्या होता है, यानी कि सुख के खेतों को हरा भरा प्रफुल्लित जो लिखा हुआ है इसका अर्थ क्या होता है? तो इसका अर्थ होता है सुख, जीवन को सुखमय बनाना, ठीक है। क्या अर्थ होता है? जीवन को सुखमय बनाना। प्रेम की भाषा क्या है? प्रेम की भाषा की अगर हम बात करेंगे तो शब्द रहित होता है। क्या है? शब्द रहित होता है। निम्नलिखित में से किसकी भाषा शब्द रहित है इसमें से? तो इसमें अगर देखा जाए तो नेत्रों की, कपालों की, मस्तिष्क के तीनों की भाषा जो है शब्द रहित होता है। तो आंसर इसका उपयुक्त तो सभी हो जाएगा इस गद्यांश के अनुसार। जगत का क्या अर्थ होता है? जगत का अर्थ होता है, जगत का अर्थ संसार होता है, ठीक है। निष्फल का आशय क्या है? निष्फल के आशय की बात करेंगे तो व्यर्थ होता है निष्फल, ठीक है। निष्फल का आशय मीन्स निष्फल का अर्थ व्यर्थ होता है, ठीक है।
आप भला तो जग भला, इस वाक्य में रेखांकित शब्द कौन सा सर्वनाम है, ठीक है। अब इसमें रेखांकित शब्द की सर्वनाम पूछा गया है, जबकि इसमें रेखांकित शब्द दिख नहीं रहा है। तो यहाँ पे आप के बारे में पूछा जाएगा, सर्वनाम तो यही है, तो इसका क्या हो जाएगा, यह निजवाचक सर्वनाम के अंतर्गत आएगा। अकारांत स्त्रीलिंग शब्द का बहुवचन बनाने के लिए क्या करते हैं? तो अकारांत स्त्रीलिंग शब्द का बहुवचन बनाने के लिए अंत स्वर के बदले ए कर देते हैं, जो कि सी पार्ट में दिया गया, ये राइट हो जाएगा, ठीक है। एड़िया जो है रगड़ना मुहावरे का क्या अर्थ होता है? एड़िया रगड़ना मुहावरे का अर्थ होता है कि बहुत दौड़ धूप करना, ठीक है। तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। अरहर की टट्टी गुजराती ताला, इस लोकोक्ति का आशय क्या है? ठीक है, ये लोकोक्ति है और इसका आशय है कि छोटी वस्तु के लिए अधिक व्यय करना, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? सी पार्ट हो जाएगा। सदगति सद सदगत शब्द में समास क्या है? सदगत शब्द में समास की बात करेंगे तो इसमें कर्मधारय समास है, आंसर सी पार्ट राइट हो जाएगा। समुद्रगुप्त को भारत, समुद्रगुप्त जो है भारत का नेपोलियन था, यहाँ नेपोलियन किस प्रकार की संज्ञा का उदाहरण है, ठीक है। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपेयर किया गया है, तुलना किया गया है, तुलना में क्या हो जाता है नेपोलियन यहाँ पे जातिवाचक हो जाएगा, ठीक है। जातिवाचक के रूप में यहाँ पे लिखा गया है नेपोलियन को, तो आंसर बी पार्ट हो जाएगा। इनमें से सौत का तत्सम रूप कौन सा होता है? सौत का तत्सम होता है सपत्नी, जो कि सी पार्ट में दिया गया है, सी पार्ट इसका राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है शुद्ध वाक्य बताना है इनमें से क्या होगा। वाह कितना सुंदर दृश्य है। अब इसमें लिखा हुआ है चार, चारों में यही लिखा हुआ है, इसमें से शुद्ध रूप से क्या लिखा, कौन सा लिखा हुआ, कौन सा पार्ट, तो वो है बी पार्ट, ठीक है। वाह कितना सुंदर दृश्य है, फुल स्टॉप। आंसर आपका इसमें क्या हो जाएगा, बी पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। बाकी सब में ये, इसमें, इसमें और इसमें ये जो है इसमें बोधक चिन्ह लगा हुआ है ये गलत है, यहाँ पे तो ये लगा हुआ है प्रश्नवाचक, यहाँ पे कामा लगा हुआ है, ये गलत है। आपका आंसर इसमें बी पार्ट राइट हो जाएगा। गवैया जो है किस प्रत्यय का शुद्ध रूप है? गवैया की बात करेंगे तो इसमें प्रत्यय है कृतवाच्य, आंसर इसका बी ए पार्ट राइट हो जाएगा, ठीक है। बद उपसर्ग किस शब्द में है? बदस्तूर, बदौलत, बदमाश किसमें है ये बताना है, तो बदमाश में जो है बद उपसर्ग लगा हुआ है, आंसर सी पार्ट राइट हो जाएगा। अब इसके बाद इसमें देखें तो इनमें से कौन सा शब्द जो है चतुर का समानार्थी शब्द नहीं है। इनमें से चतुर के समानार्थी की बात करेंगे तो खुद गज जो होता है ये समानार्थी किसका नहीं होता, चतुर का नहीं होता, ठीक है। बाकी फुर्तीला, तीव्र बुद्धि, हाजिर जवाब, ये सब चतुर के समानार्थी शब्द होते हैं। अगला क्वेश्चन है सरल वाक्य को संयुक्त वाक्य में बदलना है। बच्चा दौड़कर मेरे पास आए, इसको संयुक्त वाक्य में कैसे लिखेंगे, कैसे दर्शाएंगे? तो इसको हम लिख सकते हैं कि बच्चा दौड़ा और मेरे पास आया, तो और शब्द इसको संयुक्त कर रहा है, जोड़ रहा है, तो यहाँ पे ये अब संयुक्त वाक्य में बदल गया, तो आंसर D पर राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में निम्नलिखित में से एक अशुद्ध है, इसमें से कौन सा? सौदागर जो है फारसी शब्द है, समन अंग्रेजी शब्द है, किताब अरबी शब्द है, या फिर अलमारी तुर्की शब्द है, कौन गलत है?
गलत की अगर हम बात करेंगे तो इसमें बी सी पार्ट गलत है, अलमारी जो तुर्की सब लिखा गलत है, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, सी पार्ट हो जाएगा, बाकी सारे सही हैं। उक्त शब्द का विलोम क्या है, उक्त, उक्त एक शब्द उसका विलोम पूछा गया तो उक्त का विलोम होता है अनुक्त, ठीक है। क्या होता है, अनुक्त, जो कि ए पार्ट में दिया गया है। ध्रुपद गायन का संबंध किस भाषा से है, ध्रुपद गायन के संबंध की बात करेंगे तो ये ब्रज भाषा से है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। कवि जो है शब्द किस शब्द का एक वचन है इनमें से, कवि की बात करेंगे तो कवि वृंद का एक वचन है, आंसर ए पार्ट हो जाएगा, ठीक है। भाववाचक संज्ञा कितने प्रकार के शब्दों से बनती है, तो भाववाचक संज्ञा जो है ये बनती है पांच प्रकार के शब्दों से, तो आंसर सी पार्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द जो है विशेषण है इनमें से, विशेषण की बात करेंगे तो इसमें सौतेला शब्द क्या है, विशेषण है, ठीक है। तो आपका आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा। तो ये था ओवरऑल वीडियो जिसको हम लोगों ने देखा। वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ठीक है। और इसका रिवीजन कर डालिए क्योंकि प्लेलिस्ट इसका बना दिया है, आप लोग प्लेलिस्ट पर जाइए, पूरा वीडियो एक साथ करके इसको देख लीजिए, क्योंकि आपके एग्जाम से पहले देख लेंगे तो इसमें बहुत सारे करंट अफेयर हैं, जीके जीएस हिंदी का है वो कंप्लीट हो जाएगा, तो देखिएगा जरूर, ठीक है। और चैनल को जुड़े रहिए, चैनल को सपोर्ट करिए। वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, नमस्कार।